नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pharmaροx की YouTube एजे को इसने जनल में आज की वड़ू लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे सभी एंटी फंगल दवाईयों के बारे में और एक ही वीडियो के अंदर यह सभी एंटी फंगल दवाईयों को हम कवर करेंगे और जानेंगे उनके बारे में detail में कि उनका use औगेरा क्या है, dose औगेरा क्या रहते है side effects के develop हो सकती है and warnings के भी study करेंगे detail में तो ऐसे समझो कि आपको detail में सिखना है बहुत सारी दवा यू के बारे में बीमार यू के बारे में तो आप medicine course को join कर सकते हैं और ये course को join करने के लिए आप हमें whatsapp पर message कर सकते है या फिर हमारी mobile application को भी आप download कर सकते है link description box के अंदर मिल जाएगी तब आदे हैं topic प्योर समझते हैं antifungal दवा यू के बारे में तो ये ऐसे class के medication है कि जो अलग-अलग type के जो fungal infections होते हैं उनको ठीक करने के लिए use की जाती है और especially ये medication क्या करती है कि जो fungus के growth होती है या हमारे body के अंदर तो वो growth को inhibit करके जो अपना काम करती है और अलग-अलग fungal infections जैसे कि या पर आप diagram में देख रहे हैं कि जो हमारे scalp के अंदर जो fungal infection होता है कि जिसको medical terms के अंदर tinea, capitis के condition हम कहते हैं तो यहापे आप देख रहे हैं कि इस तरह से dandruff जैसा feel होता है और उसके बाद वहापे fungal infections develop हो जाता है आपके बालों के अंदर तो उसको ठीक करने के लिए दवा ये use की जाती है कि जिसको scalp का दाद हम कहते हैं तो यहापे आप देख सकते हैं इस तरह से ring warm के condition आपके सीर में produce होती है specially जो हमारे बाल होते हैं वहापे होता है दूसरा यहापे हम देखे तो ring warm यहापे जो देख रहे हैं कि skin के उपर इस तरह से दाद बना है तो उसको ठीक करने के लिए यूज केते हैं फिर athlete feet के जो condition हम कहते हैं कि tiniya padis का आजाता है medical terms में तो उसको भी ठीक करने के लिए यह दवायों को हम prescribe करते हैं फिर tiniya padis का एक और diagram आप देखो इस तरह से specially जो हमारे feet होते हैं जो pair होते हैं वहापे नीचे की और यह infection फ्यालता है फिर tiniya cruris के condition के specially इस तरह से condition produce होते हैं कि जो जोक इच भी हम कहते हैं फिर पांचवा हम देखो तो nail के अंदर जो fungal infection होते हैं या फिर नाकून का fungal infection हम कहते हैं फिर tiniya versi color के condition है इस तरह से आपके skin के उपर fungal infection फ्यालता है फिर mucormycosis के condition के जिसको हम black fungus thesis कहते हैं उसको भी ठीक करने के लिए antifungal दवाईया यूज की जाती है फिर यह आप याप देखो तो काफी ज़्यादा affect होता है patient ये problem के करन और इसमें भी special antifungal दवाईयों का पूरा एक course चलता है फिर वजाएना के अंदर जो yeast infection होता है उसमें भी antifungal दवाईया यूज की जाती कि एकर reason वगेरा जो फूग के करन हुआ है फिर जो candida balanitis के जो condition है उसको भी ठीक करने के लिए ये medication को जो प्रिस्क्राइब की जाती है कि जिसको हम कहते है कि panis के अंदर yeast infection होना फिर keratitis के जो condition कि जिसके अंदर specially fungal infections आपके eyes के अंदर होता है तो उसको भी ठीक करता है ये medication तो अब समझते हैं अलगल उनके examples तो सबसे पहले जो famous antifungal दवाई है वो है fluconazole और उसका एक या आप एक formulation हम देख रहे 150 mg का ये tablet तो ये tablets जो है वो week में एक ही बार लेनी होती है और specially जो tinea infections होते है या फिर candidiasis के condition होते है तो उसमें single dose therapy के तोर पे पी ये कई बार जो है वो use की जाती है इसलिए के करन आप देखो दूसके packing के अंदर सिर्फ और सिर्फ जो है वो एक ही tablet available है कि जो single dose के therapy पे use किया जाता है और week में एक ही बार जो है उसको use करते हैं उसका दूसरा एक version है वो है 100 mg के tablet कि जो DT tablet आता है dispersible tablet के इसको क्या करना आता है कि tablet को लेना होता है और फिर उसको पानी में डालना होता है और उसका जब solution तयार होता है तो वो solution जो patient लेते है और ये special जो systemic mycosis की condition होती मलब कि body के जो internal organs में समझे के कोई fungal infection हुआ है तो उस वक्त उसको ठीक करने के लिए इसको use किया जाता है और उसका dose रहता है 100 mg per day और maximum 4 दिन तक जो उसको use करना होता है 2 से लेकर 3 drop पूरे दिन में जो patient use करते है और जो keratitis की जो हमने condition देखी कि जो आपके आखों के इंदर fungal infection होता है उसको ठीक करने के लिए ये use किया जाता है फिर उसी के eye drops के जैसे ही ear drops के हमारे पास option है कि समझे कि आपके कान में fungal infection हुआ है और उसके करन काफी ज़्यादा complications हो रहे है तो 4 या 5 drop जो हो दिन में डाले जाते है तीन बार और specially ये जो medication है इसके अदर 0.3% concentration रहती है fluconazole की फिर एक और option है fluconazole का वो है IV drip का भी option रहता है कि जो week में 2 या फिर 3 बार जो patient को लगाई जाती है तो ये एक famous medication है कि जिसके सभी अलग-अलग versions जो वो available है next समझो कि वो medication है option इसके अदर वो है itraakonazole तो itraakonazole के 200 mg के ये capsules market में available होता है और उसका जो dose रहता है वो एक tablet या फिर उसके जो capsule से वो दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो वो patient ले सकता है और maximum ये medication जो वो 7 दिन तक use की जाती है फिर उसके 100 mg का भी option अविलेबल होता है next हम देखे तो famous antifungal medication है वो है clotrimazole तो clotrimazole जो है वो antifungal भी है antitrichomonal medication भी है कि जो specially vaginal tablets में काफी ज़्यादा उसको use किया जाता है कि जो हमने आगे देखा कि vaginal yeast infection होता है तो उसमें ये जो वो use की जाती है और रोज एक जो tablet या फिर उसकी जो suppository है वो vaginal के अंदर रात को जो वो insert करनी होती है और maximum 6 दिन का जो उसका course रहता है अगर कोई tablet यूज नहीं कर पता suppository यूज नहीं कर पता तो उनके लिए cream के भी option अविलेबल होता है तो यहापे आप देख सकते है clotri muscle की cream का option अविलेबल है 1% की उसकी strength रहती है और वो affected area में दिन में 2 या 3 बार patient लगा सकते है उसके VGL भी available especially vaginal use के लिए तो वो भी same आप दिन में 2 या 3 बार जो वो लगा सकते है next option है clotri muscle के powder का भी option हाता है famous marketed formulation आप देख रहे close-up करके कि यह जो powder जहापे आपको fungal infection हुआ है वो आप पे sprinkle कर सकते है और यह भी दिन में 2 या 3 बार जो लगाया जा सकता है next option है वो है tablets के अंदर warig onazol का कि यह भी एक काफी famous antifungal medication है और इसको दिन में 1 ही बार लिया जाता है और कभी कबार ही 2 बार जो वो उसको use करनी होती है पर दियान यह रखना होता है कि जब भी आप यह tablets लेते हैं तो खाना खाने के 1 गंटा पहले या फिर एक गंटे बाद जो वो उसको ली जाती है और packing के अंदर इस तरह से आपको 4 tablets मिल दिये तो maximum 2 या 4 दिन का ही यह course रहता है next option है उसके injection का भी option रहता है पर उसके आपको dose calculate करना होता है और dose calculation इस तरह से होता है 6 mg per kg हर 12 गंटे पे लगाया जाता है दो dose यह उसके लगते इस तरह से तो proper calculation के बाद वो IV में लगाया जाता है और वो भी IV fluids के अंदर dilute करके next option है वो है ketoconazol तो यह भी काफी एक antifungal काफी famous antifungal medication है तो fungi side करके उसके यह tablets आप देख रहे हैं तो उसका dose रहता है 200 mg दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार patient जो ले सकता है तो यह जो 200 mg के tablet है वो आप दिन में ले सकते हैं रात में भी ले सकते हैं या फिर lower dose में treatment start कर रहे हैं तो दिन में एक ही बार लेना भी ठीक रहता है फिर उसका shampoo भी आता है कि जैसे हमने बाद एखा के आगे कि हमारे बालों के अंदर जो scalp के अंदर fungal infection होते है तो उस वक्त उसका ये shampoo यूज़ किया जाता है कि antidendrop shampoo रहता है साथ उसाथ जो fungal infection वहाँ पे होता है उसको भी ये ठीक करता है और इससे आपको आपके hair जो है अच्छे से wash करने होते हैं week में 2 या 3 बार ये shampoo को use करना होता है कि जिससे fungal infection जो वो ठीक होता है उसी दरा से उसके cream का भी option बनता है कि ये keto wet करके cream आती है 2% के strength के अंदर तो वो जहाँ पे fungal infection हुआ है वहाँ पेशन दिन में 2 या 3 बार लगा सकते है फिर उसका साबुन भी आता है तो आप नहाने के लिए उसको use कर सकते है कि आपके skin के ओपर काफी ज़्यदा fungal infection फैला है और आप tablets भी खा रहा है पर साथ में ये साबुन भी use कर सकते है next जो option है वो है टर्बीना फोर्स करके जो tablet आदे है marketer formulation है टर्बीना फोर्स है उसके अंदर हम medication की बात करे तो टर्बीना फीन है 250 mg के tablet तो ये जो tablet है वो दिन में एक या 2 tablet लेनी होती है हर 6 या 8 गंटे के time interval पे next option है उसके 500 mg के भी tablets आदे है कि अगर 500 mg के tablet आप यूज़ करते है तो एक ही tablet लेनी होती है पूरे दिन में दो tablet कभी भी यूज़ ना करे वरना इसका काफी high dose हो जाएगा next option available है वो है टर्बीना फीन के 1% cream का कि टर्बीना फोर्स करके उसके cream भी आती है कि अगर कोई tablet नहीं या फिर tablets ठीक नहीं हो रहा तो आप वहाँ पे उसके cream भी लगा सकते है next वो है ग्रिस्यो फुल्विन के tablets का कि जो 250 mg की strength के अंदर market में available होती है और उसका जो dose रहता है 125 से लेशिक कर 250 mg QID मलब कि दिन में 4 बार patient ले सकता है और खाने के साथ जो उसको लेनी होती है कि जिससे side effect और दूसरे complications वगेरा ना हो फिर all available option है वो है M4 darracin B का तो M4 darracin B का या पर आप injection देख रहा है तो उसके लिए dose calculation करने पड़ती है और यह वो specially IV में लगाए जता है और जो hospitalized patient होते हैं मतलब कि जैसे हमने mucormycosis की condition देखे कि जो black fungus disease का एक problem देखा तो इस तरह की fungal infection है कि जो आपके body के अंदर फैला हुआ है as well as internal organs को भी वो damage कर रहा है तो उस वक्त यह IV से दिया जाता है और dose रहता है 0.3 से लेकर 0.7 mg per kg per day के हिसाब से जो उसको लगा जाता है तो मतलब कि patient का weight calculate करके फिर ये proper calculation के साथ ही dose दिये जाता है उसे में दूसरा option available है वो है liposomal ampotation B का option रहता है कि इसका आप यहाँ पे देखो तो dose रहता है 3 से लेकर 5 mg per kg per day के हिसाब से IV के अंदर जो उसको लगा जाता है तो ये सिर्फो सिर्फ IV से ही यूज किया जाता है IM में नहीं लगा जाता और proper dose calculation के साथ ही जो उसको यूज किया जाता है next option वो है serta konazol का कि जो specially vaginal यूज के लिए होता है तो उसके आप यहाँ पे vaginal tablets देख रहे हैं और यह single dose therapy के तोर पे यूज किया जाता है कि एक जो यह tablet है वो रात को insert करनी होती है और यह एक ही बार यूज करना होता है वीक में और second time समझे कि उसका dose repeat करना है तो gynecologist के सलाह के according to a second dose जो यह वो लिया जाता है उसी तरह से anticonazole के भी vaginal tablets आते हैं तो वो भी similarly use किया जाता है एक ही tablet जो रात को vaginal tablets के अंदर insert करनी होती है फिर है nistite इनके vaginal tablets का option available है यह भी एक famous antifungal drug है और एक tablet जो रात को insert करनी होती है vaginal के अंदर और उसके course के हम बात करें तो total 14 days का यह course रहता है के अगर जो vaginal candidiasis के condition produce हुए तो उसमें यह medication use की जा सकती है के अगर clotriamazole से ठीक नहीं हो रहा तो यह option भी आपके पास रहता है फिर है nistite इनके oral solutions भी आता है तो इसका जो dose रहता है 1 ml जितना रहता है और दिन में 4 बार जो वो छोटे बच्चे को दे सकते है और यह खास कर dropper को यूज करके ही बच्चे को जो है वो दिया जाते है अगर बच्चों को कोई fungal infection हो रहा है next option है वो है natamycin के ophthalmic solution का 5% के strength में यह available होता है और यह जो eye specialist होते हैं उनके सलाह के according to ही यह medication को use किया जाता है फिर antifungal में next option available है वो है econazol का तो econazol के creams available होते हैं और वो दिन में 2 या 3 बार जेवाप apply कर सकते हैं फिर meconazol के creams का भी आप एक option बनता है कि जो 2 या 3 बार जेवाप apply कर सकते हैं specially जो jaw case की condition होती है उसको ठीक करने के लिए यह medication use की जाती है फिर एक cream का option हम देखे तो वो है oxyconazol का तो oxyconazol के cream भी आते हैं lotion भी आता है और वो similarly use किया जाता है कि दिन में 2 या 3 बार जो वो patient उसको जो वो use करते हैं next option हम यहाँ पे हम देखे यह तो लिवाफिन के जो cream आते है कि जिसके अंदर salt content है emoral fin करके है कि वो एक famous antifungal medication है और यह भी cream दिन में 2 या 3 बार लगाई जा सकती है फिर sodium था और sulfate का जो lotion आता है specially जो वर्सी कलर के हमने condition देखी तो उसमें जो यूज के जाता है यह lotion जो लगाया जाता है दिन में 2 या फिर दिन में 3 बार next option यहाँ पर हम देख रहे है cream के अंदर वो है cyclopirox का देख रहे है 0.77% की strength में यह available होता है USP के according to जो उसको बना जाता है पर यह specially जो वो skin के ऊपर ही जो लगा जाता है मलब कि जो externally ही उसको लगा जाता है ना ही उसको eyes में लगाना है ना ही आपको body के कोई internal part में लगाना है सिर्फ फिर सिर्फ skin के उपरी layer पे ही उसको लगा जाता है फिर butanafine के भी creams available होता है कि जो यह आप एक formulation देख रहे हैं blend mark का fin top cream है कि जो दिन में दो या तीन बार जी वो patient लगा सकते है फिर luliconazole के भी cream के option available है कि जो दो या तीन बार लगा जा सकता है लली fin करके आप उसका एक marketed formulation है lufungal करके medication है कि जो creams के यह अलग-अलग हमारे पास option हो गए है फिर tablet में एक और option हम देखे तो वो है posa konazole का कि marketed formulation के अंदर 100 mg के यह इसके gastro resistance tablet available होते है और उसका जो dose रहता है 300 mg पर day मलब कि आप 100 mg का यह tablet यूज करें तो वो दिन में 2 या फिर 3 बार जी वो patient यूज कर सकते है तो यह हो गई अलग-अलग options आप जानते है उनके sad effects के बारे में तो अगर यह medications आपको suit नहीं करती तो उसके करण problem और बढ़ सकती है skin के उपर इस तरह से racist जो वो develop हो सकते है second हम देखे तो उसके करण abnormal heart rhythm हो सकते कि जिसको torset d points की condition कहीं जाती है कि इस तरह से आपके यह उपर आप diagram देखो तो वो जो है वो यह वाला जो है वो normal है और यह तरह से abnormal condition जो वो produce होती है heart rhythm की तो यह खास आपको दियान रखने के कोई heart का patient या फिर जिनके already heart beat c-requill रहते है उनको यह medication use नहीं करने चाहिए उसके cream बगेरा use कर दो चलता है पर oral या फिर IV में जो वो use नहीं कर सकते है फिर option यह जो है कि increase कर सकता है acid का production मलग कि उसके करन क्या हो सकता है कि patient के acidity बढ़ सकती है या फिर सीने में जलन जैसा उसको फिल हो सकता है और दूसरे कुछ common side effect देखे तो nausea, vomiting, diarrhea, headache, abdominal pain और सोने में दिक्कत दियाना यह सब complications हो सकते है अब उसके warnings के हम बात करे तो अगर किसी को allergy है यह दवायों के तो उसको use ना करें कोई भी antifungal के आपको allergy है तो proper precautions के साथ use किया ज़दा है फिर जो liver disease के जो patient होते हैं उनके लिए भी यह medication को use नहीं करते हैं कि जिसको हम hepatic diseases करते हैं फिर जो kidneys के patient होते हैं उनके लिए भी proper जो एक warning रहती है use करने पर and pregnancy के दौरान सिर्फ और सिर्फ flukonazol और वो भी single dose की therapy use की जाती है कि जो हमने 150 mg के जो antifungal की बात की थी 150 mg के flukonazol के सिर्फ वो ही use की जाते हैं दूसरे antifungal use करने से side effect हो सकते हैं या फिर जो clotri mazol है वो आप use कर सकते हैं वज़ाई न ली फिर दूसरे कुछ warnings हम देखे तो अगर किसी के body के अंदर magnesium के मातरा कम है उसके blood के अंदर या फिर putism के मातरा कम है तो उसको जो वो use ना करें तो advice यहाँ पर रह रहे कि आप वीडियो को जरूर से सेर करें अलग-अलग whatsapps group के अंदर और channel को जरूर से subscribe करें और वीडियो को like करें जो भी आपको next upcoming videos देखने हैं उसका आप comment करें और medicine course को join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं link आपको description box के अंदर मिल जाएगी so good luck and all the best